Hi guys, welcome to AnkitaVlogs. मैं हूं Ankita and I hope you doing well. Welcome to Monday motivational series. आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपनी लाइफ में टाइम का मैनेजमेंट सही तरीके से कैसे कर सकते हैं। बहुत बार चीज़ें कहना चाहिए उलझ जाती हैं, आपके सामने इतने सारे काम होते हैं कि कभी आपको लगता है ये काम इंपॉर्टेंट है, कभी आपको लगता है कि वो काम इंपॉर्टेंट है, और इन सब चीज़ों की वजह से आपका कोई भी काम सही तरीके से नहीं हो पाता। मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं आज जो पॉइंट आपको बता रही हूँ उससे अच्छे कोई पॉइंट नहीं है, ये एकदम परफेक्ट पॉइंट्स हैं, लेकिन ये पॉइंट जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेरे अपनाए हुए पॉइंट्स हैं और मेरी माने तो काम को सही तरीके से सही समय पर लिमिट कहना चाहिए एक बनाकर एक सही प्रोफार्मा में करना अगर आप चाहते हैं तो आपके लिए एकदम बेस्ट हैं ये सारे पॉइंट। तो बिना देर गवाए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's get started. सबसे पहला पॉइंट है आपकी मॉर्निंग कैसी है। ये चीज़ आपके दिन भर पर बहुत डिपेंड करती है। अगर आपने मेरा लास्ट monday motivation वाला वीडियो देखा है तो मैंने उसमें आपके साथ पांच ऐसी चीज़ें डिस्कस की हैं जो अगर आप सुबह उठ के करते हैं तो वो आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक है, आपका पूरा दिन खराब करने के लिए काफ़ी होती है। तो आप उन मिस्टेक्स को देख सकते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि मॉर्निंग में ऐसी क्या चीज़ें जो आपको नहीं करनी है। आपकी मॉर्निंग सही स्टार्ट होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कोशिश करें कि सुबह आप टाइम से उठें, फिजूल के कामों में अपना वक्त बर्बाद ना करें, सही तरीके से एक्सरसाइज करें और साथ ही साथ अपना ब्रेकफास्ट कभी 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 भी स्किप करने की गलती ना करें। आपकी मॉर्निंग जितनी परफेक्ट स्टार्ट होगी, दिन भर में आपका जो टाइम है उसका मैनेजमेंट उतना सही होगा, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। सेकंड पॉइंट है हमेशा सब कुछ लिख कर रखें। लिख कर रख सकते हैं या कहीं स्टिक करके रख सकते हैं। घर का कोई भी कोना या ऑफिस का वो टेबल जहां बैठकर आप काम करते हैं, हमेशा वहां पर कुछ स्टिकी नोट्स लगा कर रखें। कोशिश करें कि वो स्टिकी नोट पर आप उन चीज़ों को लिख कर रखें। लिख कर रखने से याद रहेंगे ये बात नहीं है, बात यह है कि आपको पता होगा कि आपको आज ये चीज़ें पूरी करनी है। इसके साथ साथ मान लीजिए कि वो चीज़ें आपने पूरी ना भी की तो जब भी वो आपकी नज़रों के सामने आएंगी तो आपको थोड़ा सा ना गिल्ट ज़रूर होगा और वो गिल्ट अगली बार से उस चीज़ को टाइम पे पूरी करने की आपकी हेल्प करेगा। तो कोशिश करें कि हमेशा इस तरह के कुछ स्टिकी नोट्स या एक छोटे मोटे कागज़ पर या छोटी सी एक डायरी में उन चीज़ों को नोट करके रखें जो आपको दिन भर में कंप्लीट करनी है। नेक्स्ट पॉइंट है बॉडी क्लॉक का हमेशा ध्यान रखें। हम ये करते हैं कि हम ढेर सारे कामों में फंस तो जाते हैं, लेकिन हम कभी भी ये नहीं सोचते कि हमारी बॉडी को भी रेस्ट की ज़रूरत है। आप जितना अपनी बॉडी का ध्यान रखेंगे, आपका आ, काम करने का जो तरीका है, आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो उतनी ज़्यादा हमेशा बढ़ेगी। तो हमेशा अपनी बॉडी को रेस्ट देने की भी कोशिश करें।
बॉडी के साथ आपको आपके दिमाग को भी रेस्ट देना है, इसका भी ध्यान रखें। हमेशा अपने काम का बर्डन ढेर सारा ना बनाएं, वो भी आपके टाइम मैनेजमेंट को ख़राब कर सकता है। एग्जाम्पल के लिए आप सुबह सात बजे उठते हैं और नौ बजे से अपना काम स्टार्ट कर देते हैं। नौ बजे से ग्यारह बजे तक आपने बढ़िया, यानी नौ से दस एक काम किया, दस से ग्यारह काम किया, लेकिन दो घंटे के बाद दस मिनट के लिए आपकी बॉडी को भी रेस्ट की ज़रूरत है। दो घंटे के बाद आपने सोचा नहीं नहीं अभी भी मैं काम जारी रखती हूँ, ग्यारह से बारह काम किया, बारह से एक काम किया, ऐसा करते करते आपने दो से ढाई बजा दिए। होगा क्या, आपकी बॉडी को, आपके माइंड को बिल्कुल भी रेस्ट नहीं मिलेगा और उसका असर ये होगा कि बाद में जब उसके बाद वाले जो घंटे हैं उसमें आपका जो पूरा टाइम मैनेजमेंट है ना वो बिगड़ जाएगा। तो कोशिश करें कि अपनी बॉडी को, अपने माइंड को एक सही इंटरवल्स में रेस्ट देते रहें, जो आपके लिए और आपके काम के लिए और साथ ही साथ आपके टाइम मैनेजमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट पॉइंट है पर्सनल डिसिप्लिन। ये सबसे ज़रूरी पॉइंट है मेरे हिसाब से। अगर आप स्टूडेंट हैं तो भी, अगर आप ऑफिस वर्किंग हैं तो भी, आप घर में रह के काम करते हैं तो भी, और आप हाउस वाइफ हैं तो भी। इसलिए ये ज़रूरी है क्योंकि आप अपने आप को जितना जानते हैं, जितना समझते हैं, उतना कोई नहीं जानता है। आप पूरी दुनिया से झूठ बोल सकते हैं, आप पूरी दुनिया के सामने कह सकते हैं कि आपने आज दिन भर काम किया, आपने सही तरीके से काम किया, आपने सही काम किया, लेकिन आप कभी भी अपने आप से झूठ नहीं बोल सकते। तो कोशिश करें कि आप हमेशा खुद को लेकर डिसिप्लिन में रहें। ये डिसिप्लिन खुद बनाएं। आप खुद डिसाइड करें कि आपको कितने से कितने बजे तक काम करना है, कितने से कितने बजे तक आपको बाहर जाना है, आपको घूमना है, आपको अपने घर वालों के साथ टाइम बिताना है। हर चीज़ को सही तरीके से आ, कहना चाहिए वेल मैनेज करके रखना पूरी तरह से आपके हाथ में, किसी और के हाथ में चीज़ नहीं है। मान लीजिए एक एग्जाम्पल से हम इस चीज़ को समझते हैं कि आपने डिसाइड किया कि आप बारह से चार बजे तक पढ़ाई करेंगे। मैं एक स्टूडेंट का एग्जाम्पल लेती हूँ कि आप बारह से चार बजे तक पढ़ाई करने वाले, ये आपने डिसाइड कर लिया है, लेकिन डेढ़ बजे के लगभग डेढ़ बजे तक आपने पढ़ाई की, लेकिन डेढ़ बजे आपके कोई फ्रेंड ने आपको आके कहा चलो आज मूवी चलते हैं। अब आपको ये डिसाइड करना है कि आपके लिए वो बारह से चार आपने जो डिसाइड किया है टाइम पढ़ाई का, वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, या फिर अगर आप मूवी चले जाएंगे तो भी आपका टाइम मैनेजमेंट सही रहेगा कि आप मूवी से आके वो चीज़ को उतनी देर में कवर कर लेंगे। तो इसलिए हमेशा खुद का पर्सनल डिसिप्लिन बनाना बहुत ज़रूरी है। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि खुद डिसाइड करें कि आपको क्या चीज़ आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, आपको कब क्या चीज़ करनी है। मेरा नेक्स्ट पॉइंट मेरे पहले पॉइंट से काफ़ी मिलता जुलता है और वो है पहली चीज़ पहले करें। आपको ये खुद डिसाइड करना होगा कि आपकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं, क्या चीज़ है जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके दूसरे कामों से। तो कोशिश करें कि वो चीज़ें डिसाइड करें, उन्हें ऑब्जर्व करें कि आपको क्या काम पहले करना है। पता है इससे आपका टाइम मैनेजमेंट किस तरह से होगा।
पहली चीज़ जब आप पहले करेंगे तो आप जब तक उस चीज़ को ख़त्म नहीं कर लेंगे तब तक आप दूसरी चीज़ स्टार्ट नहीं करेंगे, क्योंकि ये बात आपने पहले ही ऑब्जर्व कर ली है कि ये काम आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उससे ये होगा कि पहला काम ख़त्म हो जाएगा तभी आप दूसरे काम को हाथ में लेंगे और उसके साथ आपका जो टाइम है वो बिल्कुल परफेक्ट चलता रहेगा। ये नहीं होगा कि आप कंफ्यूजन में फंसे हैं, ना आपका ये काम पूरा हो रहा है ना आपका दूसरा काम पूरा हो रहा है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि अपनी प्रायोरिटीज़ को पहचानना सीखें, ऑब्जर्व करना ज़रूर सीखें। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट, जैसा मैंने आपसे कहा कि मॉर्निंग में आपको सब कुछ परफेक्ट करने की कोशिश करना चाहिए, फिजूल के कामों में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि मॉर्निंग का जो टाइम है वो आपका दिन भर डिसाइड करता है। ठीक उसी तरह जो मेरा लास्ट पॉइंट है वो ये कहता है कि रात को सोने के पहले अपने आप को बीस से पच्चीस मिनट ज़रूर दीजिए। मान लीजिए कि आप ग्यारह बजे आ, सोने के लिए अपने बेड पे जाते हैं तो कोशिश करें कि साढ़े दस बजे आप बिल्कुल फ्री हो जाएं। बिल्कुल फ्री यानी बिल्कुल आपको कोई काम नहीं है, अलग से कोई काम आपका ऑफिस से रिलेटेड या आप टीवी देख रहे हैं, कुछ नहीं है, तो वो जो आधा घंटा आपका सोने के पहले के पच्चीस से तीस मिनट का टाइम होगा ना, वो आपका अगला दिन डिसाइड करेगा। ये जो आधा घंटा है इसमें आप पता है क्या क्या कर सकते हैं, कल आपको क्या क्या काम करना है वो डिसाइड कर सकते हैं। कल आप सुबह ऑफिस अगर जाने वाले हैं तो क्या पहन के जाने वाले हैं वो डिसाइड कर दीजिए, क्योंकि कई बार ना मॉर्निंग में आधा टाइम इसमें भी आपका बर्बाद हो जाता है, वो डिसाइड कर सकते हैं। इसके अलावा कोशिश करें कि रात को ये जो टाइम है इसमें पाँच से दस मिनट आप थोड़ी देर आ, कहना चाहिए ध्यान लगाएं या थोड़ी देर शांति से बैठ जाएं, कोई किताब के दो पन्ने पढ़ें, उसके बाद सोएं। ये आपको टाइम मैनेजमेंट में इस तरह मदद करेगा कि रात को आप अगले दिन के लिए पूरी तरह से शांति से तैयार हो जाएंगे। रात को आपको नींद भी अच्छी आएगी तो सुबह आपकी नींद टाइम पे खुलेगी, तो आपका दिन भर अपने आप अच्छा हो जाएगा। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि लास्ट में जो आपका सोने के बीस पच्चीस मिनट पहले का टाइम है उसे हमेशा अपने लिए बचा के रखें, अपने कामों के लिए रखें, अगले दिन को सोचने के लिए रखें। सो गाइज, ये था हमारा आज का वीडियो कि आप अपनी लाइफ में टाइम मैनेजमेंट किस तरह से कर सकते हैं। टाइम मैनेजमेंट बहुत छोटी छोटी चीज़ों से बना है, बस आपको कुछ चीज़ों को ऑब्जर्व करना है, कुछ चीज़ों को अपनी लाइफ में करना स्टार्ट करना है और बस देखिए उसके बाद फ़र्क अपने आप पड़ेगा। मेरा यकीन मानिए आज जो पॉइंट्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, अगर आप उन्हें अपनी लाइफ में यूज़ करना स्टार्ट करेंगे तो अपने आप आपकी लाइफ में टाइम मैनेजमेंट का जो कहना चाहिए एक प्रॉपर प्रोफार्मा है, एक जो प्रॉपर रेगुलरिटी है वो अपने आप आ जाएगी। सो I hope guys ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट करके मुझे बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा।
बिल्कुल मत भूलिएगा। Ankitavlogs फैमिली का अगर आपको अभी तक आप हिस्सा नहीं बने so please Ankita vlogs family का हिस्सा बनिए। सो चैनल को प्लीज़ प्लीज़ और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को याद से क्लिक कीजिए ताकि आपको regular updates, regular videos time पर मिलते रहें। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।